नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरे डूप चैनल बेसके पार में से दोस्त में बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के हम एक आयरुवेदिक प्रोडक्ट जो कि खाफी यूजफुल है कोल्ड सिंटम्स में कफा एंड कोल्ड तो आज की इस वीडि में तुछ लिए सुरू करते हैं मैं बात कर रहा हूं हिमालिया कंपनी के कफलेट सिरफ की जो की एक आयरुवेदिक प्रोडक्ट है और सबसे खास बात यह है कि इसमें सुगर एड ना होकर के हनी एड किया गया है सुगर के स्थान पर मतलब चीनी के स्थान पर इसमें जो गुण होते हैं वो पाए जाते हैं मतलब कह सकते हैं कि जो हमारे इम्मिन सिस्टम को पहली बात तो मजबशूत करता है हनी उसके अलावस है जो हमारे गले में खरास रहती है या फुझश है स्वास नली में हलकी अगर स्वालिंग बगार है तो उसमें भी यह काफी अच्छ तो प्रशुत देती है उस इंफ्लमेटरी जो रहती है सूजन रहती है उसको यह खतम कर देता है और अब बात करते हैं कि इसके लावा तो इसमें सारी जो कह सकते हैं डाले गये हैं जो अएरुवेदिक दवाईयां हैं वो मिलाई गई हैं जैसे कि मुख रूप से सबसे पहले हाँ हम अब यह जो करेंगे सैंड हैं अब बात करते हैं कि कंडिरक्ट में हम यूज करेंगे उपिरूप से- यह जो कि किसी प्रकार का आपको सर्दी यह उक्षाइँ राईं कर सकते हैं that was com ूशाय तो वो आप इसको यूज करिये खाई और और yog लइन आयरवेदिक पर düş्थ है पूरी तरीके से सुरचित कीषा कोई साई डवीक नहीं तो हर इसको यूज कर सकता है तो इसके अलाबा बात करते हैं कि इसकी डूस कैसे क्या मात्रा रहेगी पीने के लिए तो इसमें अगर आपका बच्चा 3 साल से लेकर के 12 साल तक है तो आप एक चम्मच दवाई गुनगुने पाने में आदा कप पाने करम करेंगे उसमें एक चम्मच आप डवाई में डालेंगे और सुबह दुपाहर साम तीन टाइम आप इसको ले सकते हैं और उसके अलाबा जो है अगर बच्चा आपका बारा साल से उपर है और बारा से लेकर के कर सकते हैं कि एडल्ट हैं तो लोग इसमें से दो चम्मच दवाई सुबह दुपाहर साम गुने पानी के साथ में ले सकते हैं तो यह रहेगा डोज कंबिनेशन और कोई भी इसको प करते हैं है कि सबसे पहले तो इसकी उपनिन करते हैं कि हाके निकलता है और यह स Kundi सकते हैं तो यह ढले में अगर तो तो यह तो चूज आ Tot और उसके लावा सीरफ प्याइए तो गले में सरसरा हर जो है वो खतम हो जाएगी और जो खांसी आ रही है कफ आ रहा है तो जो है अपने आप निकल जाएगा निकाल देगा यह जिए यह वाप इस सीरफ का इस्तेमाल करेंगे तो तो यही ता आज का मेरे वीडियो मेरे वीड लगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और से करना ना भूलें मिलते हैं अगले वीडियो में करते के लिए नमस्कार जाहिए